सोलन में डेंगू लगातार प्यार पसार रहा है अब तक करीबन साथ महीनों में 18 लोग इस रोग से प्रभावित हुए हैं गोरतलब ये है कि पिछले वर्ष डेंगू के ज़्यादा मामले परवानू बद्धी और नालागर से जागा आये थे जिसका कारण स्वास्त्य विवाग ने इन क्षेतरों में जागरुकता फैलाई और लोगों के चलान भी कियेगे यही बजा है कि इन क्षेतरों में अभी तक एक भी विक्तिकु डेंगू नहीं हुआ है लेकिन सोलन सेर में ही दर्जन से ज़्यादा मामले टेंगू के सामने आने से स्वास्ते विबाग चोका ना हो गया है स्वास्ते विबाग ने इन क्षित्रों में जगरुकता फैलाई और लोगों के चलान भी किये गे यही बज़ा है कि इन क्षित्रों में अभी तक एक भी बिक्तिकू डेंगू नहीं हुआ लेकिन सोलन शहर में ही दर्जन से ज़्यादा मामले टेंगू के सामने आने से स्वास्ते विबाग चोका ना हो गया शहर बास्यों को जागरुक करने में लगा है अधिक जानकारी देते हुए जिला स्वास्ते अधिकारी एन की गुपता ने बताया कि सोलन शहर में साथ मा की बीतर अभी तक 18 मामले टेंगू के सामने आये हैं जिनका इलाज किया गया है जो अब पूरी तरह से स्वास्ते हैं उन्होंने बताया कि डेंगू से पीड़त लोग जैदा तर बैह हैं जो ही माशल के बाहर अपनी सेवाईं दे रहे हैं और कुछ बैह है जो कामका स्काइट है तो बे तुरंद अस्पिडाल में जाकर उसकर टेस्ट करवाए तो यह थास दिर्बर का कारेकरम कल फिर हाजिर होंगे नई कत्वीदियों के साथ आप ऐसे ही चुड़े रहे हैं एच्टू डे के साथ नमश्कार